हेलो दोस्तों, घर में छोटा सा गार्डन बनाने की ख्वाहिश किसकी नहीं होती। हर एक छोटा बड़ा अमीर गरीब अपने आंगन में छोटा सा गार्डन बनाना चाहता है और डेकोरेट करना चाहता है। डेकोरेटेड प्लांट्स के अंदर टॉप लिस्ट में Dieffenbachia का नाम भी आता है। Dieffenbachia एक ऐसा plant है कि जो आसानी से grow हो जाता है और ये मल्टीप्लाई होता रहता है, यानी इसमें से नए नए पौधे निकलते रहते हैं। आप देख रहे हैं कि यहाँ भी कुछ Dieffenbachia के पौधे लगे हैं और इनकी ग्रोथ बहुत अच्छी जा रही है, लेकिन मसला ये है कि यहाँ पर धूप तेज़ पड़ती है और यहाँ पर जगह भी इतनी कुशादा नहीं है और हमने कभी इसकी कटिंग भी नहीं की, तो इसके तो इसका लुक जो है कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं आ रहा। तो आज हम इसकी कटिंग करेंगे और इसको मल्टीप्लाई करने की कोशिश करेंगे। तो इसको किस तरह से कटिंग किया जा सकता है ये आज हम आपको बताएंगे। आप देख रहे हैं कि ये एक गमले में लगा हुआ है और इसमें से एक नया पौधा भी निकल रहा है। इस पौधे को भी हमने गमले में लगाया था, लेकिन ये ज़मीन से होता हुआ खड़ा है और इसका तना भी आप देख रहे हैं कि कितना मोटा हो चुका है। लिहाजा आज हम इसकी कटिंग करना सीखेंगे और किस तरह इसकी कटिंग की जाती है, किस तरह लगाया जाता है, ये जानने के लिए इस वीडियो को आप आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो मैं हूं फैज़ान और आप देख रहे हैं my YouTube channel fine gardening. तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों देख रहे हैं कि हमने इस plant को यहाँ से काट दिया है। इसकी कटिंग करने का तरीक़ा ये है कि आप पत्ते जहाँ ख़त्म हो रहे हों वहाँ से तकरीबन छः या आठ इंच के फासले से इस तरह काटें कि इसके जो नोट्स होती हैं, कुछ आपको इसमें डॉट्स नज़र आएंगे, नोट्स नज़र आएंगी, जिनसे नया plant और जड़ें निकलती हैं। तो उस जगह से आप इसको काट लीजिए और काटने के बाद इसको आप एक दिन के लिए शेडिंग एरिया में रख दीजिए। उससे क्या होगा कि इसके अंदर से जो लिक्विड निकलता है वो खुश्क हो जाएगा और अगर आप इसी हालत में इसको grow करेंगे तो फिर इसमें फंगस लगने का ख़तरा होता है। आप देख रहे होंगे कि हमने यहाँ पर इसको खुश्क किया एक दिन और ये ड्राई हो चुका है। अब हम इसको जो है गमले में लगाएंगे। गमले में लगाने के लिए हमने इसमें नॉर्मल सॉइल यूज़ की है, यानी बालू रेत इस्तेमाल कर रहे हैं और उसमें हम थोड़ा गोबर भी मिलाएंगे। गोबर किस तरह मिलाया जाता है, अगर काउडंग compost हो तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन अगर आप गोबर मिला रहे हैं जो compost नहीं है, अच्छी तरह से सड़ा हुआ नहीं है, तो इसका तरीक़ा जानने के लिए हमने एक वीडियो इस पर बनाकर चैनल पर डाली है, वो आप ज़रूर देखिएगा।
रिवर सैंड डालकर हमने थोड़ा गोबर डाला है। गोबर की मकदार जो है तकरीबन ट्वेंटी परसेंट या ज़्यादा से ज़्यादा ट्वेंटी फाइव परसेंट होनी चाहिए। और अगर ये डिकम्पोज़ नहीं है तो फिर आप इसको अच्छी तरह से बारीक पीस लें, फिर गोबर डालें, वरना ये पौधे की जड़ों को ख़राब कर सकता है। याद रखिए कि पानी इतना डालिए कि नीचे ड्रेनेज होल से निकल आए, और ड्रेनेज होल के लिए आप एक दो सुराख इसमें कर लीजिए। अगर प्लास्टिक के पॉट में आप इसको लगा रहे हैं तो उसमें पाँच से छः होल इसमें कर लीजिए, क्योंकि उसमें पानी जल्दी खुश्क नहीं होता। हमने एक plant grow कर दिया है। ये जो plant आपको नज़र आ रहा है, हम इसकी भी कटिंग करके इसको भी दूसरे गमले में लगाएंगे, ताकि इससे भी एक पौधा निकल आए और यह जो मदर plant का तना होगा इससे भी एक पौधा निकलेगा, वो भी आपको आगे चल के इंशाल्लाह अपडेट देते रहेंगे। ये एक पौधा निकल रहा है, इसको भी हम यहाँ से निकाल कर दूसरी जगह शिफ्ट कर देंगे। दोस्तों, एक महीना यानी तीस दिन गुजर चुके हैं और आप देख रहे हैं कि हमारी कटिंग पर से जो पत्ते लगे हुए थे वो सारे सूख चुके हैं और गिर चुके हैं और यहाँ से नई ग्रोथ शुरू हो चुकी है। देख रहे हैं आपके कितना हेल्दी पत्ता निकल रहा है यहाँ से। और ये देखें, जिस नोट की मैं आपसे ज़िक्र कर रहा था इस तरह की होती है। हो सकता है कि आगे जाके यहाँ से भी कोई plant निकल आए, लेकिन फ़िलहाल हमने जो plant लगाया था वो बहुत अच्छे से जड़ें पकड़ चुका है और अब बढ़ने के काबिल हो चुका है। फिफ्टी डेज़ गुजर चुके हैं। पचास दिन गुजरने के बाद हम आप देख रहे होंगे कि हमारे इस plant के अंदर से एक पत्ता भी खुल चुका है निकल कर और बहुत ही खूबसूरत और फ्रेश नज़र आ रहा है, हेल्दी नज़र आ रहा है। तो दोस्तों, मालूम हुआ कि Dieffenbachia का पौधा जो है बहुत आसानी के साथ मल्टीप्लाई हो जाता है। आपके घर में अगर एक plant है तो आप इससे कई plant बना सकते हैं अगर आप तरीक़ा जानते हो तो। इसी तरह से आप ये देखिए, ये हमने दूसरी कटिंग करके लगाया था, इसमें भी अच्छी तरह से पत्ते निकल आए हैं और अच्छी तरह से बढ़ रहे हैं। वो पत्ते जो कटिंग के वक्त पौधे पर लगे होते हैं वो चूँकि स्ट्रेस की वजह से सूख जाते हैं, गिर जाते हैं, उसका कोई मसला नहीं है। हाँ, नई ग्रोथ बहुत जल्द हो जाती है।
ये है वो मदर plant जिसमें से हमने कटिंग की थी। ये देखिए दोस्तों, इसके अंदर से भी दोनों तरफ से plant निकला है कटिंग करने से। एक ये छोटा plant है, इसको शायद बिल्लियों ने खा लिया है, और एक ये plant जो बढ़ रहा है और बहुत हेल्दी भी है। इसी के साथ आप देख रहे होंगे हमने एक और कटिंग इसके लगाई थी और इसमें से भी अगर आप गौर से देखें तो ये एक यहाँ से plant निकल रहा है। इसकी केयर के लिए कोई ख़ास ज़रूरत नहीं होती, बस आप महीने में एक मरतबा काउडंग compost या वर्मी compost वगैरह डाल दें। इसी तरह से मुख्तलिफ़ किस्म के फर्टिलाइज़र, केले के छिलके हों या प्याज के छिलके हों, उनको पानी में भिगो कर एक दिन रखिए और वो पानी छान कर एक दिन के बाद इनमें एक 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 गिलास डाल दीजिए। इंशाअल्लाह ये पौधा आपका अच्छे से grow करता रहेगा। ज़्यादा तेज़ धूप इनको पसंद नहीं होती, हल्की धूप में रखें, शेडिंग एरिया में रखें, इंशाअल्लाह ये पौधा आपका grow करता जाएगा और आपके आंगन और गार्डन की खूबसूरती को बढ़ाता जाएगा। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपना और अपने पौधों का खूब ख्याल रखिए।